हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल साइंस वर्ल्ड। आज के इस वीडियो में हम क्लास 10th का कोई एक टॉपिक नहीं ले रहे हैं किसी चैप्टर का, बल्कि पूरा चैप्टर आपको समझाने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम टाइम नजदीक आ गया है। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, जो चैप्टर आपने पहले पढ़ा हुआ है उसी को रिवाइज करना होता है। अब रिवीजन के लिए आपको अलग-अलग वीडियोस देखने की जरूरत नहीं होगी, आप इस सिंगल वीडियो को देखेंगे और आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। सारे क्वेश्चंस, सारे टॉपिक्स आपको इसी वीडियो में how do organism chapter के क्लियर होने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप करके देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आती है और आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब भी करना, लाइक और कमेंट करके बताना। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। How do organism. देखिए यहां पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के उनको मेंशन कर दिया है। Number first, asexual reproduction, number second sexual reproduction, next male reproductive system और female reproductive system. उसके बाद नंबर फाइव पर हम डिस्कस करेंगे bisexual flower. Bisexual flower क्या होता है, कैसे उसमें रिप्रोडक्शन होता है और डबल fertilization और ट्रिपल फ्यूजन क्या है, ये सारी चीजें। और लास्ट टॉपिक हमारा होगा sexual transmitted disease. चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर फर्स्ट टॉपिक को, asexual reproduction. Asexual reproduction, asexual reproduction एक वो टाइप है रिप्रोडक्शन का जिसमें एक बॉडी के अंदर क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है एक नई बॉडी को जन्म देने की। जैसे इसका सबसे इजी एग्जांपल आप ले सकते हैं अमीबा। अमीबा से अमीबा जनरेट होता है, है ना। अमीबा से पैरामीशियम तो जनरेट नहीं होगा, पर लेकिन अमीबा से जो अमीबा जनरेट हो रहा है उसमें कोई वेरिएशन नहीं आ पाता है। क्यों? क्योंकि एक ही बॉडी का इन्वॉल्वमेंट है ना। तो asexual is a type of reproduction in which single body have a capacity to produce a young ones. लेकिन यहां पर कोई वेरिएशन नहीं आता है। स्लाइटली वेरिएशन जो आता भी है वो किसका है, सराउंडिंग की वजह से, पर जेनेटिक मॉडिफिकेशन नहीं हो पाता है। क्लियर हो गई बात? जो वेरिएशन आएगा वो आएगा किसमें, sexual reproduction में, ना कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर। असेक्सुअल मतलब सेक्सुअल नहीं है। ठीक है, अब सबसे खास बात, अब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन कई तरीके से होता है। अब वो क्या-क्या है उनको स्टार्ट करते हैं और उनके एग्जाम्पल समझते हैं। Number first, fission, budding, regeneration, fragmentation, fragmentation, spore formation, vegetative vegetative propagation, ठीक है। और आप इसमें एक tissue culture भी साथ में ही लिख लेना, tissue culture. अब देखिए मेन जो यहां पर टाइप्स है ना असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर क्या-क्या टाइप्स हैं वो अभी हम ले रहे हैं, है ना। ये भी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, ये भी असेक्सुअल है, ये भी असेक्सुअल, ये सारे ही असेक्सुअल के अलग-अलग फॉर्म्स हैं, अलग-अलग वेज हैं कि भाई इन इन फॉर्म में जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो देखा जाता है। कोई एक ऑर्गेनिज्म सभी में एग्जिस्ट करे ऐसा नहीं है, हो सकता है कि कोई एक एग्जाम्पल जो दो या तीन में मैच कर जाए, वो एक अलग बात है, लेकिन अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग तरीके से असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। और असेक्सुअल का मतलब क्या था कि भाई सिंगल बॉडी के जरिए ही एक नई बॉडी की फॉर्मेशन बिना किसी दूसरी बॉडी के इन्वॉल्वमेंट के, क्योंकि सेक्सुअल में तो आप जानते हैं कि भाई दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट होता है, लेकिन यहां पर सिंगल बेसिस पर होता है। तो असेक्सुअल मतलब सेक्सुअल नहीं है, और सेक्सुअल क्या होता है, दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट, इसका मतलब सिंगल बॉडी के बेस पे एक नई की फॉर्मेशन होना। लेकिन वो क्या-क्या फॉर्म्स हैं, इनमें इनका मतलब क्या है और इनके क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं, ठीक है, ये सब चीजें हमें क्लियर करनी है। तो नंबर फर्स्ट है हमारे पास फिशन। फिशन में देखिए दो पॉसिबिलिटी होती हैं, एक बाइनरी फिशन और एक मल्टीपल फिशन, ठीक है। तो बाइनरी फिशन और मल्टीपल फिशन, तो फिशन जिसमें कोई एक बॉडी दो या दो से ज्यादा हिस्सों में टूट जाती है तो उसको हम फिशन कहते हैं। अब ये तो फिशन का मीनिंग हुआ, लेकिन फिशन में दो पॉसिबिलिटी क्या क्या है, बाइनरी फिशन और मल्टीपल फिशन। बाइनरी कब बोलना है आपको, जब दो हिस्सों में टूट रही है वो बॉडी तो उसको बाइनरी फिशन कहते हैं, लेकिन जब दो से ज्यादा में ब्रेक होती है तो उसको मल्टीपल फिशन कहते हैं। अब बाइनरी और मल्टीपल ये क्या है ये तो आपको पता चल गया है, लेकिन इसमें एग्जाम्पल क्या होगा, इसमें आप डालिएगा अमोइबा और मल्टीपल फिशन के अंदर प्लाज्मोडियम, ठीक है, अमीबा और प्लाज्मोडियम, ये उनके एग्जाम्पल्स हुए। नेक्स्ट बडिंग। बडिंग क्या है, देखिए बडिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें एक ऐसा टाइप है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जिसके अंदर एक बॉडी उसमें कुछ आउटग्रोथ देखी जाती है, है ना। इसके लिए सबसे इजी एग्जांपल है हाइड्रा। तो हाइड्रा का जो लोअर मोस्ट पार्ट होता है वहां से एक एक्सोजीनस बड जनरेट होती है, एक सेल्स का क्लस्टर बनता है जो धीरे-धीरे ग्रो करता है, और ग्रो करने के साथ-साथ जब उसका वेट ज्यादा हो जाता है और ग्रेविटी के एक्शन की वजह से ये डिटैच हो जाता है पेरेंटल एक्सिस से, पेरेंटल बॉडी से, और जैसे ही ग्राउंड सरफेस पर उसको सूटेबल कंडीशन मिलती है वो एक नए हाइड्रा में कन्वर्ट हो जाता है। तो सोचिए पुराना भी एग्जिस्ट कर रहा है और नया भी तैयार हो गया और दूसरी बॉडी का इन्वॉल्वमेंट भी नहीं हुआ। लेकिन फिशन में क्या था, फिशन में एक बॉडी दो हिस्सों में टूट गई, तो पुरानी तो नहीं है ना, पुरानी एग्जिस्ट नहीं कर रही, अब दो नए हैं। लेकिन हाइड्रा में बडिंग वाला केस जो आ रहा है उसमें थोड़ा डिफरेंस है। क्लियर हुआ आपको? वहां पर पुरानी बॉडी भी एग्जिस्ट करती है। ठीक है, तो बडिंग वाले केस में आपको एग्जांपल डालना है हाइड्रा। ठीक है, hydra. Next number third, regeneration. Regeneration एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें बॉडी के अंदर एक क्षमता होती है अपने लॉस्ट पार्ट को फिर से गेन करने की। ठीक है, जैसे ह्यूमन में भी, बल्कि मैं ये नहीं कह रहा हूं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, लेकिन रीजनरेशन पावर ह्यूमन में भी होती है। बॉडी का कोई पार्ट, कोई स्किन में कट लग जाता है तो वहां पर स्किन दोबारा आ जाती है, तो ये भी रीजनरेटिंग पावर है। इसी तरीके से क्या होता है स्टारफिश में, आपने सुना होगा कि स्टारफिश पेंटामेरस जैसे स्ट्रक्चर होती है, तो अगर कोई इसका एक पार्ट डैमेज हो जाता है तो फिर से कवर कर लेता है अपने आप को। ठीक है, बल्कि लिजार्ड है ना, लिजार्ड में आपने देखा होगा टेल अगर रिमूव होती है तो टेल दोबारा से आ जाती है। तो ये सब क्या रीजनरेशन है। लेकिन रीजनरेशन असेक्सुअल की लिस्ट में भी काउंट किया गया है, क्योंकि जैसे आप एग्जांपल देखेंगे ना प्लेनेरिया, कौन सा एग्जांपल? प्लेनेरिया है ना। प्लेनेरिया में क्या होता है, इस तरह की स्ट्रक्चर होती है उसकी बल्कि, ठीक है, और ऐसे आई स्पॉट होते हैं इस तरीके से। तो ये जो प्लेनेरिया होता है इसके अंदर क्या होता है, अगर बॉडी तीन भागों में बट जाती है तो हर एक पार्ट ये अपने आप को कंप्लीट करेगा, मिडिल वाला अपर और लोअर को जनरेट करेगा और लोअर मोस्ट पार्ट अपर वाले पार्ट को क्लियर कर लेता है, डेवलप कर लेता है। तो इस तरीके से रीजनरेशन पावर की लिस्ट में आता है। तो रीजनरेशन का मतलब क्या है और इसमें एग्जाम्पल क्या लेना हमें चाहिए वो आपको ध्यान रखना है। अब आते हैं नेक्स्ट नंबर फोर पर, फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें एक बॉडी कुछ हिस्सों में टूट जाती है। कई बार क्या होता है, बॉडी में पार्ट है जो डेड हो चुका है और वहीं से बॉडी डिटैच हो जाएगी और कुछ हिस्सों में टूट जाएगी। इसके लिए सबसे अच्छा जो एग्जांपल है वो है स्पायरोगायरा। स्पायरोगायरा, ठीक है। तो स्पायरोगायरा जो है एक एल्गा है और ये एल्गा कुछ सेक्शन में बढ़ जाता है और हर एक पार्ट अपने आप को डेवलप कर लेता है। इस तरीके से एक स्पायरोगायरा के स्ट्रक्चर से तीन या चार स्पायरोगायरा से तैयार हो जाते हैं। क्लियर हुआ? ठीक है। अब next number five, spore formation. Spore formation एक ऐसा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है जिसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल है ब्रेड मोल्ड। ठीक है, राइजोपस, ठीक है। ब्रेड मोल्ड बल्कि बहुत ईजी है। ब्रेड मोल्ड क्या है, एक तरह की फंगी होती है। राइजोपस क्या एक तरह की फंगी लिस्ट में आता है, फंजाई, फंजाई भी बोल देते हैं इसको। फंजाई भी कई तरह की होती हैं, लोअर फंजाई और हायर फंजाई। अगर आप हायर फंजाई का जिक्र करते हैं तो उसमें मशरूम वगैरह का जिक्र कर सकते हैं, जो आप खाने के लिए इस्तेमाल भी करते हैं, कुछ वैरायटी क्योंकि एडाइबल होती है इसलिए। लेकिन जो लोअर फंजाई है, है ना, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, राइजोपस, ठीक, तो वो एक ऐसा एग्जाम्पल है, या आप डायरेक्ट फंजाई लिख सकते हैं, जो ब्रेड पर ग्रो कर जाता है। आपने देखा भी होगा कई बार, जैसे आप ब्रेड यूज कर रहे हैं तो वहां पे ग्रीन पैच सा, वाइटिश सा पैच बन जाता है, तो वो क्या एक तरह की फंगस वहां पर ग्रो कर चुकी है कंडीशन मिलने की वजह से, ठीक है। अब स्पोर फॉर्मेशन कैसे, नाम कैसे रखा गया राइजोपस की जब स्ट्रक्चर देखते हैं ना आप, देखिए मैं इसको स्ट्रक्चर के जरिए समझाता हूं। ये इस तरह की कुछ इसकी स्ट्रक्चर होती है, यहां पर ऐसे एक, और इसको कॉलुमेला पार्ट कहते हैं, ठीक है। ये ऐसे स्पोर्स बन जाते हैं यहाँ पे बहुत सारे। होता क्या है कि जैसे जैसे इसको नरिशमेंट मिलता रहेगा, ये ग्रो करेगी, तो ये जो यहाँ पर स्पोर्स है ना, इनका नंबर बढ़ता चला जाएगा, और इनकी जो बाउंड्री होती है इसको क्या बोलते हैं, स्पोरेंजियम लेयर, है ना। तो स्पोरेंजियम जो लेयर होती है वो फट जाती है, ब्रेक हो जाती है, और ये स्पोर्स ये आसपास पहुंच जाते हैं, और जैसी जिस स्पोर को एक सूटेबल कंडीशन मिलेगी तो वहां पर एक नए राइजोपस को जनरेट कर देता है, नई फंगस को स्टार्ट कर देता है। क्लियर? तो राइजोपस एग्जाम्पल हुआ, तो राइजोपस एक एग्जाम्पल हुआ स्पोर फॉर्मेशन के लिए। अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट नंबर 6, vegetative propagation. देखिए वेजिटेटिव प्रोपेगेशन थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, फटाफट से रिवाइज करते हैं इसको। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का मतलब होता है कि आप सीड्स वाले पार्ट का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, या सीड्स वाला पार्ट वहां पर नहीं है, गैमेट वाले पार्ट की स्ट्रक्चर वहां पर नहीं है, तो ऐसे में कुछ वेज पार्ट है ना, वेजिटेटिव, ठीक है, प्रोपेगेशन मतलब बढ़ने के लिए नाम आता है, तो आप ऐसी कुछ चीजों का इस्तेमाल करने वाले हैं। इसके लिए दो कैटेगरी बनाई जाती हैं, आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन और natural vegetative propagation. Artificial vegetative propagation के अंदर भी तीन सेक्शन होते हैं। अब वो तीन सेक्शन क्या है, तीन अलग-अलग जो पार्ट्स किए जा रहे हैं, cutting, layering, grafting. Cutting, layering, grafting, मैंने यहां पे शॉर्ट में लिख दिया है, ठीक है। कटिंग, layering, ग्राफ्टिंग, ये तीन आपके पास पॉसिबिलिटीज होती हैं जो यूज की जाती हैं आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन तो हमने समझ लिया है ना, लेकिन अब आर्टिफिशियल हो रहा है मींस मैन मेड है ना, एक ह्यूमन के जरिए कराया जा रहा है आ, किसी टारगेट को ध्यान में रखते हुए, है ना, या कॉपीज ज्यादा क्रिएट करने के लिए, प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए, इस तरह का कोई भी टारगेट हो सकता है। तो कटिंग, कटिंग वाले केस में आप एग्जाम्पल क्या लेंगे ये सोचिए आप। इसमें सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है sugarcane.
ठीक है, sugarcane. नेक्स्ट आपके पास आता है layering. layering के केस में आप एग्जांपल क्या लेंगे? बहुत बढ़िया एग्जांपल है जैस्मिन। ठीक है, नेक्स्ट ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग में आता है citrus fruit. कौन से फ्रूट भाई? Citrus fruit. ये कौन से फ्रूट है भाई? हमने आम सुना है, केला सुना है, अमरूद सुना है, पपीता सुना है, तरबूज सुना है, बहुत सारे फ्रूट सुने हैं, पर citrus fruit कौन से? खट्टे फल। अब citrus fruit में मीनिंग क्या बनता है? खट्टे फल। अब आप कोई भी ले सकते हैं इसमें एग्जाम्पल, आप नींबू भी ले सकते हैं, नींबू भी फल होता है, ठीक है ना भाई। जब बैंगन फल हो सकता है, फ्रूट्स हो सकता है, तो फिर नींबू क्यों नहीं हो सकता? तो citrus fruit, lemon, orange, कोई भी एक्स वाई जेड। तो citrus fruit में क्या चलता है? ग्राफ्टिंग, है ना। ग्राफ्टिंग में क्या होता है, जो क्लोजली रिलेटेड जो स्पीसीज होती हैं उसमें कट लगाया जाता है स्टेम वाले सेक्शन पर। के लिए आप अपर पार्ट ले लेते हैं, सेकंड से लोअर मोस्ट पार्ट, दोनों को मर्ज कर देते हैं और उसके जरिए एक नया मॉडिफाइड प्लांट तैयार हो जाता है। तो ग्राफ्टिंग एक बहुत बढ़िया टेक्निक है और जिसमें एग्जांपल आप क्या ले सकते हैं, citrus fruit, जिसमें मैंने आपको बताया कि कोई भी खट्टे फल या कोई भी इस तरह का पौधा लिया जा सकता है जिसमें आप ग्राफ्टिंग करते हैं। layering में जैस्मिन, चमेली का पौधा होता है, हाईली इलास्टिक जो ब्रांच होती है ना उसको नियर बाय मिट्टी में दबा देते हैं, पेरेंटल एक्सिस से जोड़े रखते हैं, वहां से रिमूव नहीं करते हैं, कट नहीं करेंगे उसको, और थोड़ा बहुत नमी वगैरह देंगे उसको, पानी वानी देंगे, और करीब सात से दस दिन के अंदर वहां से एक स्ट्रक्चर डेवलप होनी शुरू होती है। जब आपको लगता है कि हाँ भाई नया पौधा बनना शुरू हो गया है, तो पेरेंटल एक्सिस से उस ब्रांच को कट कर देंगे, फिर आप उस पार्ट को कहीं पर भी शिफ्ट कर सकते हैं, आपके पास एक नया चमेली का पौधा तैयार हो गया है। ठीक है, next sugar cane. Sugar cane तो सबको पता है ना, गन्ना, उसको आप पीसेस में कट करेंगे और उसके जरिए फिर नई आप नंबर्स क्रिएट कर सकते हैं पौधे के। ठीक है, नए sugarcane को तैयार कर सकते हैं। तो ये तो आर्टिफिशियल मेथड हुआ, लेकिन यहां पर मैंने लिखा है एनवीपी, फुल फॉर्म याद रखना है ना, मैंने शॉर्ट में लिख दिया, natural vegetative propagation. ये भी तीन तरीके से देखा जाता है। इसको रब कर लेते हैं जरा, है ना। देखिए तीन पॉसिबिलिटी यहां पर क्या क्या है, बाय रूट्स, बाय स्टेम और बाय लीव्स। बाय रूट्स में आप सबसे इजी एग्जांपल ले सकते हैं स्वीट पोटैटो। ठीक है, बाय स्टेम, स्टेम के जरिए इसमें आप ले सकते हैं आलू, पोटैटो ले सकते हैं, या फिर आप sugarcane को भी, sugarcane को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाय लीव्स, लीव्स में सबसे बेस्ट एग्जांपल है जो एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, और वो क्या है, bryophyllum.
बाउगेनविलिया भी लिख सकते हैं। Bryophyllum हालांकि कैटेगरी होती है, उसके अंदर एग्जांपल होता है बाउगेनविलिया, पर कोई दिक्कत नहीं है, आप bryophyllum भी लिख सकते हैं, ठीक है। Bryophyllum तो बल्कि आपने देखा भी होगा घर में भी, जैसे गमले में पौधे वगैरह लगाए जाते हैं तो उसमें एक पौधा जिसमें जस्ट अपोजिट है ना, दो लीव्स अराइज होती हैं और उसके जो नेक्स्ट दो लीव अराइज होंगी वो परपेंडिकुलर होती हैं, ठीक है, फिर से परपेंडिकुलर, तो एक बहुत बढ़िया मैथ्स दिखाई देता है उसके अंदर। तो लीफ नोचेस जो पार्ट होता है, पत्ती का जो किनारा होता है, वहां पे छोटे-छोटे से पौधे लग जाते हैं और जब आप उसको कट करेंगे, बाय नेचुरल भी हो सकता है वो या आर्टिफिशियल भी हो सकता है, और उसके ज़रिए आप एक लीव से करीब 5 से 10 पौधे भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास एक पूरा फ्लो चार्ट तैयार हुआ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, जिसमें हमने क्या-क्या मेथड देखे, fission, budding, regeneration, spore formation, fragmentation और आपका वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, जिसमें दो पार्ट आर्टिफिशियल और नेचुरल, ये सब और इन सब के एग्जाम्पल। नेक्स्ट एक हमारे पास पार्ट बचता है, वो है tissue culture. Tissue culture एक वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टेक्निक है जिसके जरिए आप सीजन पे डिपेंड हुए बिना एक मॉडिफाइड, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट तैयार कर सकते हो, और वो भी एक छोटे से पीस का इस्तेमाल करके थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स बना सकते हो, लाखों पौधे तैयार कर सकते हो। वो आपकी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। इसमें क्या करते हैं, जो पौधे का स्टेम वाला हिस्सा होता है, स्पेशली मेरिस्टेमेटिक जोन से एक छोटा सा पार्ट, जिसको हम क्या बोलते हैं, excise part of a plant, ठीक, उसको लाते हैं टिश्यू को और न्यूट्रिएंट मीडियम प्रोवाइड करते हैं पेट्री डिश में प्लेस करने के बाद। और जब उसको न्यूट्रिएंट मीडियम मिलेगा, न्यूट्रिएंट मीडियम के तौर पर आप जेलिडियम, ग्रेसिलेरिया, इस तरह के कुछ एल्गा हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है, और फिर वहां पर कैलस की फॉर्मेशन होती है, एक सेल्स का गुच्छा बन जाता है, उसमें आप हार्मोन्स को ऐड करेंगे, प्लांट हार्मोन्स को, और उसके बाद फिर थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स तैयार कर सकते हो, छोटे-छोटे बहुत सारे पौधे तैयार हो जाते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत एडवांटेजियस टेक्निक है, बहुत लेटेस्ट टेक्निक है जिसका इस्तेमाल किया जा रहा है प्लांट बायोटेक के केस में। प्लांट बायोटेक में बहुत ज़्यादा यूज हो रही है, ठीक है, क्योंकि इससे मॉडिफिकेशन भी होता है प्लांट्स में, डिजीज रेजिस्टेंट वैरायटी क्रिएट कर सकते हो आप, ड्रॉट रेजिस्टेंट वैरायटी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है, क्लियर। अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक को, number second, sexual reproduction. Sexual reproduction ये सेकंड टॉपिक है हमारा चैप्टर का। Sexual reproduction क्या होता है, देखिए इसको क्लियर करते हैं पहले, इस वर्ड का क्या मीनिंग है। Sexual reproduction एक वो रिप्रोडक्शन का टाइप है जिसमें दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट होता है और उनके जरिए एक नई बॉडी की फॉर्मेशन होती है। तो sexual reproduction is a type of reproduction in which involvement of a two body and formation of a young ones. यहां पर गैमेट्स का भी इन्वॉल्वमेंट होता है। तो sexual reproduction क्या है ये आपको डेफिनेशन क्लियर होनी चाहिए। उसके अलावा कुछ छोटे-छोटे से पॉइंट्स हैं जो आपको इस टॉपिक से रिलेटेड मालूम होने चाहिए, और वो क्या है, गैमेट्स क्या होते हैं।
गैमेट्स क्या होते हैं? देखिए गैमेट्स में दो पॉसिबिलिटी होती हैं, मेल गैमेट, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट। ठीक है, अब ये मेल गैमेट और फीमेल गैमेट क्या है? देखिए मेल बॉडी में अगर हम ह्यूमन का एग्जांपल लेकर चलते हैं, क्योंकि वही सिलेबस में भी है और आगे टॉपिक्स भी वही आने वाले हैं, तो मेल गैमेट जो होता है वो मेल बॉडी से रिलेट करता है, फीमेल गैमेट फीमेल बॉडी से रिलेट करता है। फीमेल बॉडी में ओवरी होती हैं, उसी तरीके से मेल बॉडी में टेस्टिस होती हैं। टेस्टिस में पाई जाती है जर्म सेल्स, जर्म सेल्स में प्रोसेस चलता है गैमेटोजेनेसिस, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं स्पेसिफिकली स्पर्मेटोजेनेसिस। तो टेस्टिस के अंदर जो जर्म सेल है, जर्म सेल्स में प्रोसेस चलेगा स्पर्मेटोजेनेसिस, और उस स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस के रिजल्ट में हैप्लॉइड स्ट्रक्चर बनती हैं काफी सारी, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेल गैमेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? Male gamete. क्लियर? अब एक बात आपको याद रखनी है, ये जो मेल गैमेट बोला जा रहा है ना, ये कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं अभी कि भाई हैप्लॉइड क्या है। इसी तरीके से जब आप फीमेल बॉडी का जिक्र करते हैं तो फीमेल बॉडी वाले केस में भी जो ओवरी होती हैं, ओवरी के अंदर एक प्रोसेस चलेगा, जनरल लैंग्वेज में उसको गैमेटोजेनेसिस बोल देते हैं, पर स्पेसिफिकली जो उसका नाम दिया गया है वो क्या है, ऊजेनेसिस। तो फीमेल बॉडी के अंदर जो ऊजेनेसिस का प्रोसेस चलता है उसके रिजल्ट में भी गैमेट्स बनते हैं, और वो गैमेट्स कैसे होते हैं, हैप्लॉइड। तो ये भी हैप्लॉइड होते हैं और ये भी हैप्लॉइड होते हैं। हैप्लॉइड का मतलब सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम है ना, हैप्लॉइड का मतलब अनपेयर्ड क्रोमोसोम। ठीक है, जैसे कि आपने शायद नाम सुना भी होगा, यहां पर हम लिखते हैं स्पर्म और यहां लिखते हैं एग। ठीक है, तो एग हैप्लॉइड होता है, स्पर्म हैप्लॉइड होता है। जब ये मिक्स होते हैं तो इनके मिक्स होने पर एक फाइनल स्ट्रक्चर बनती है जिसको हम क्या बोलेंगे, zygote. क्या बोलते हैं उसको, zygote, जो डिप्लॉइड होता है। कैसा होता है वो, डिप्लॉइड इन नेचर, क्योंकि क्रोमोसोम पेयर में चलते हैं। अगर आप क्रोमोसोम नंबर लिखते हैं तो क्या यहां पर नंबर डालना होगा हमें, हैप्लॉइड वाले केस के लिए 23 क्रोमोसोम, यहां पर भी 23 क्रोमोसोम, ये क्रोमोसोम का साइन होता है, और जब इनके मिलने से फाइनल स्ट्रक्चर बनेगी zygote, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, डिप्लॉइड। तो इसमें कितने क्रोमोसोम होंगे, 46 क्रोमोसोम। क्लियर? तो 23 पेयर क्रोमोसोम, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, डिप्लॉइड। लेकिन गैमेट कैसे थे, जो फीमेल बॉडी के जरिए बने और मेल बॉडी के जरिए बने तेईस तेईस क्रोमोसोम। तो 23 क्रोमोसोम स्पर्म और 23 क्रोमोसोम एग मिलने से डिप्लॉइड स्ट्रक्चर zygote. क्लियर हुआ आपको? लेकिन ये जो गैमेट्स बन रहे हैं ये किसके जरिए बन रहे हैं, एग बन रहा है किसके जरिए, फीमेल बॉडी के जरिए, और मेल बॉडी के जरिए क्या बन रहा है, स्पर्म।
ठीक है, तो ये जो सारी चीजें हैं, अब आप सबसे पहले बात नोटिस करिए कि यहां पर दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है ना, मेल बॉडी और फीमेल बॉडी। तो यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि भाई sexual reproduction एक वो प्रोसेस होता है, एक वो टाइप है रिप्रोडक्शन का जिसमें दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट होता है और उनके द्वारा गैमेट्स बनते हैं बॉडी के एक स्पेसिफिक पार्ट के अंदर, और वो गैमेट्स आपस में मिक्सअप होते हैं और मिक्सअप होने के बाद फाइनल स्ट्रक्चर बनती है zygote, जो डिप्लॉयड होती है। तो इसी टॉपिक में हमें sexual reproduction क्या होता है ये क्लियर हुआ। दूसरी बात, गैमेट्स किसे कहते हैं? दो प्रकार के गैमेट्स होते हैं, मेल गैमेट, फीमेल गैमेट। और ये एग्जाम्पल्स क्या हैं? स्पर्म और एग। कितने क्रोमोसोम होते हैं ये भी आपको इसी में पता चल गया है। डिप्लॉयड स्ट्रक्चर क्या होती है, डिप्लॉयड कहते किसको हैं, उसमें नंबर अगर हम लिखना चाहें तो कितना नंबर लिखना चाहिए, साथ में उसका एग्जाम्पल क्या है, ये सारे क्वेश्चंस आपको इसी टॉपिक में क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, हो गए ना, ठीक है। तो sexual reproduction प्लांट में भी होता है और एनिमल्स में भी होता है, लेकिन अभी फिलहाल हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, male reproductive system number third पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो number third, male reproductive system. देखिए male reproductive system में आपको सबसे पहले एक डायग्राम ड्रॉ करना होगा। बहुत ईजी है डायग्राम, देखिए। तो देखिए ये डायग्राम तैयार हो गया है, male reproductive system. इस डायग्राम के जरिए आप इस नंबर थर्ड टॉपिक को बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं और सारे क्वेश्चन आप कवर कर पाएंगे। देखिए सबसे पहले हम इसको लेबल करेंगे। ये यूरिनरी ब्लैडर होता है, ये vas efferentia, vas efferentia, penis, urinogenital aperture, urinogenital aperture, ये स्क्रोटम होता है, ये टेस्टिस है, ठीक है, ये एपिडिडाइमिस, क्लियर, ये वास डेफरेंस, और ये साइड व्यू डायग्राम है, है ना, कैसा डायग्राम है, साइड व्यू डायग्राम। ये लेग, ये लेग की स्ट्रक्चर दिखाई हुई है, है ना। और ये जो स्ट्रक्चर है, ये तीन, ध्यान से देखिएगा आप, ये तीन स्ट्रक्चर, ये तीनों ही क्या है, ग्लैंड्स हैं।
फर्स्ट, सेकंड और third. Prostate gland, seminal vesicle और बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। बल्कि बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड को काउपर्स ग्लैंड भी बोलते हैं। ज्यादातर वैसे नाम तो आपको लिखा मिलेगा बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, ठीक है। तो ये तीन ग्लैंड होते हैं, प्रोस्टेट ग्लैंड होता है, सेमिनल वेसाइकल और third one bulbo urethral gland, seminal vesicle और ये प्रोस्टेट ग्लैंड, इस तरीके से लिखा जाता है इसको, ठीक है। तो अब ये हमने स्ट्रक्चर तो ड्रॉ कर ली है, अब इसका प्रोसेस क्या है, एक सीक्वेंस क्या है, वो समझिए आप ध्यान से जरा। टेस्टिस होती हैं, टेस्टिस के अंदर जर्म सेल्स होती हैं। क्या होती हैं? Germ cells. जर्म सेल्स में एक प्रोसेस चलता है जिसको हम क्या बोलते हैं? स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस के रिजल्ट में स्पर्म बनते हैं, बहुत सारे स्पर्म बनते हैं, मिलियन स्पर्म बनते हैं। अब वो स्पर्म यहां पर एंटर कर जाते हैं, लेकिन एंटर करने से पहले उन्हें जो टेस्टिस के अंदर एक ऐसी सेल जो नरिशमेंट प्रोवाइड कर रही थी उसका नाम हमें मालूम होना चाहिए, और वो क्या है? Sertoli cell. तो स्पर्म को नरिशमेंट कौन सी सेल प्रोवाइड करती है? सर्टोली सेल, जो टेस्टिस के ही अंदर पाई जाती हैं। और नरिशमेंट लेने के बाद जब वो काफी तैयार हो जाते हैं, काफी मैच्योर हो जाते हैं, फिर वो स्पर्म एपिडिडाइमिस में एंटर करते हैं। ये जो फ्लैप है टेस्टिस के ऊपर, इसे क्या बोलते हैं? एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस में स्पर्म एंटर करेंगे, थोड़े समय के लिए रुकते भी हैं। कुछ बुक्स में यह भी लिखा हुआ है कि एपिडिडाइमिस भी कुछ नरिशमेंट प्रोवाइड करता है स्पर्म को, लेकिन मेन नरिशमेंट उन्हें कहां से मिला है, मेन फूड कहां से मिल चुका है? टेस्टिस के अंदर सर्टोली सेल से, ठीक है। अब एपिडिडाइमिस के बाद फिर नंबर आता है, नीचे की तरफ से देखिए एक पाइप आ रहा है, इस पाइप के दो हिस्से लिए गए हैं, एक तो नीचे वाला हिस्सा उसको बोलते हैं वास डेफरेंस, ठीक है, और जो अपर पार्ट है उसको बोलते हैं वास एफरेंस। तो वास डेफरेंस लोअर मोस्ट वाला पार्ट है पाइप का, ये जो डक्ट है, और इस डक्ट का अपर सेक्शन उसको हम क्या बोलते हैं? वास एफरेंशिया, ठीक है। नेक्स्ट, तो ये डायरेक्शन हुई, स्पर्म इस तरह से जा रहा है। अब ये जो ब्लैडर है, बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि भाई ब्लैडर में एंटर कर गया है, भाई यूरिनरी ब्लैडर में तो यूरिन कलेक्ट रहता है ना, यूरिन प्रेजेंट होता है, और यूरिन कैसा होता है? स्लाइटली एसिडिक होता है, तो फिर तो स्पर्म की डेथ हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें एंटर नहीं करता, इसके पीछे की तरफ से आ रहा है। मैं इसको डॉटेड कर देता हूं बल्कि, ठीक है। तो इस तरीके से ये एरो बना दिए गए हैं ताकि आपको डायरेक्शन ध्यान रहेगी स्पर्म की, है ना। इस तरीके से स्पर्म आ रहे हैं, यहां से प्रोड्यूस हुए हैं, ठीक है। तो स्पर्म ऐसे इस डक्ट की स्ट्रक्चर जो है बैक साइड से आ रही है, और यहां पर आने के बाद नंबर फर्स्ट ग्लैंड का जिक्र आता है, और वो कौन सा है? Seminal vesicle. फिर आगे ये पाइप एंटर कर रहा है कि इसमें एक सेकंड नंबर ग्लैंड में, जिसका नाम है प्रोस्टेट ग्लैंड। उसी के जस्ट नीचे राइट साइड में बल्बो यूरेथ्रल, कौन सा ग्लैंड? बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। अब ये तीनों ग्लैंड करते क्या हैं? इन तीनों ग्लैंड के द्वारा एक ऐसा म्यूकस लाइक सब्सटेंस, एक ऐसा विस्कस मटेरियल प्रोड्यूस होता है जो स्पर्म को बचाने में मदद करता है। पर कैसे, अभी ये सीक्वेंस कंप्लीट होगी उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, है ना, अदरवाइज ये ट्रैक डिस्टर्ब हो जाएगा। तो याद रखिए फिलहाल के लिए कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये तीन ग्लैंड है, एसेसरी ग्लैंड भी बोल देते हैं बल्कि इनको, है ना, क्योंकि स्पर्म इसके अंदर नहीं जा रहा है, बल्कि इन तीनों के जरिए कोई चीज बन रही है जिसको हम क्या बोल रहे हैं, म्यूकस लाइक सब्सटेंस आ रहा है जो मदद करेगा, जो स्पर्म की मदद करने वाला है, ठीक है। तो स्पर्म और साथ में वो सब्सटेंस, जिन दोनों को मिलाकर क्या बोलते हैं, सीमेन। क्या बोलते हैं उसको, सीमेन। तो सीमेन इज इक्वल टू में sperm plus mucus like substance, जो कहां से आया, इन तीनों ग्लैंड से। और नाम क्या है, number first seminal vesicle, number second prostate gland और number third bulbo urethral gland. Clear, ठीक है। अब ये दोनों चीजें जिसको मिलाकर हम क्या बोल रहे हैं, सीमेन, ये जो लिक्विड होता है ना जिसके अंदर स्पर्म भी प्रेजेंट है, वो इस डक्ट के जरिए यहां से, इस रास्ते से बाहर आते हैं, है ना। एक्सटर्नल पॉइंट, बिल्कुल जो टिप पार्ट है पेनिस, ये पूरी स्ट्रक्चर क्या है, पेनिस, जिसके अंदर ये ट्यूब है, इस ट्यूब को क्या बोलते हैं, यूरेथ्रा। क्या बोलते हैं इसको, यूरेथ्रा, ठीक है। तो यूरेथ्रा एक वो डक्ट है, एक वो पाइप है जिसके अंदर दो चीजें आ रही हैं। इसका ल्यूमन बहुत कम होता है, नैरो ल्यूमन होता है ना, स्पेस बहुत कम है, जिसके अंदर से स्पर्म भी आ रहा है, साथ में उसके पास क्या है, एक लिक्विड सब्सटेंस है, एक म्यूकस लाइक सब्सटेंस है जो उसको बचा के चल रहा है, है ना। और ये इस तरीके से फिर बाहर आ जाएगा। क्लियर हो गया। तो स्पर्म के बनने से लेकर बाहर आने तक की जो सीक्वेंस है, कहां कहां से गुजर रहा है, वो आपको याद रखनी है। इस पूरे प्रोसेस को आप कुछ स्टेजेस में बांट कर चलेंगे, जैसे कि फर्स्ट नंबर पे आप डालेंगे टेस्टिस, सेकंड नंबर पे आप डालेंगे वास डेफरेंस और वास एफरेंस, एफरेंशिया। तो वास डेफरेंस और वास एफरेंशिया ये फर्स्ट हो जाएगा, ये सेकंड स्टेज हो जाएगी। और नंबर थर्ड, नंबर थर्ड पर आपको डालना होगा ग्लैंड्स, ठीक है। इन तीनों ही ग्लैंड का आपको जिक्र यहां पर कर देना है। और लास्ट फिर आ जाएगा यूरेथ्रा, लास्ट आ जाएगा फिर यूरेथ्रा नंबर फोर पर, ठीक है। तो इस तरीके से ये चार स्टेजेस में आपको कवर कर लेना है। अब एक खास चीज जो मैंने अभी आपको बीच में नहीं बताई थी, बोल दिया था कि भाई लास्ट में देखते हैं, पहले सीक्वेंस कवर कर लेते हैं ना, वो ये कि ये जो तीन ग्लैंड है ना, इन तीनों ग्लैंड के जरिए जो म्यूकस लाइक सब्सटेंस प्रोड्यूस हो रहा है वो स्पर्म की मदद कैसे करता है। देखिए ग्लैंड से जस्ट पहले तक तो बात ठीक है, लेकिन बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड के जस्ट आगे जो पाइप है जिसको हम यूरेथ्रा बोल रहे हैं, यूरेथ्रा मतलब जो ऐसी डक्ट जिससे यूरिन पास आउट हो रहा है, और अगर डक्ट से यूरिन पास आउट हो रहा है, काफी नैरो ल्यूमन होता है, स्पेस बहुत कम होता है, तो यूरिन प्रेशर से बाहर जाता है, लेकिन वो पूरा पाइप अंदर से एसिडिक हो जाता है, और अगर एसिडिक वाले स्ट्रक्चर से, रास्ते से स्पर्म पास आउट होंगे तो स्पर्म की तो डेथ हो जाएगी ना, स्पर्म कैसे अपना काम कर पाएंगे, रिप्रोडक्शन का प्रोसेस ही सब खत्म हो जाएगा। लेकिन इसके लिए एक तरीका है। इसके लिए सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन आपके सामने है इसी डायग्राम के अंदर। ये तीन ग्लैंड एक ऐसा सब्सटेंस जनरेट करते हैं, म्यूकस लाइक सब्सटेंस, जिसका काम होता है एक तो फ्रिक्शन से बचाना, पहला फंक्शन। स्पर्म जिस पाइप में एंटर कर रहा है, यूरेथ्रा वाले पाइप में जो एंटर कर रहा है, वहां पे जगह बहुत कम है, तो फ्रिक्शन की वजह से स्पर्म डैमेज ना हो जाए, उससे बचाना। स्लिपरी होता है म्यूकस लाइक सब्सटेंस, वो पता ही है आपको, ठीक है, जो इन तीनों ने मिलकर बनाया अलग अलग परसेंटेज के हिसाब से। साथ ही जो स्पर्म है वो एसिडिक नेचर की वजह से खराब ना हो जाए, उसकी डेथ ना हो जाए, उससे भी बचाता है, क्योंकि जो म्यूकस लाइक सब्सटेंस है ना, वो ऐसा बेसिक होता है नेचर में, और एसिड और बेस न्यूट्रलाइजेशन का प्रोसेस चलेगा और स्पर्म बच जाएगा, स्पर्म को कोई हानि नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने टॉपिक कवर किया male reproductive system, जिसमें सारे क्वेश्चन आप कवर कर सकते हैं, छोटे-छोटे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। आप इसको रिवाइज करेंगे तो टॉपिक आपका 100% क्लियर हो जाएगा। अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक नंबर 4, ठीक है। अब देखिए स्टार्ट करते हैं next topic number 4, female reproductive system. इसके लिए हमें एक female reproductive system का डायग्राम ड्रॉ करना होगा, कुछ स्टेप्स देखने होंगे, फिर उसका मैकेनिज्म और साथ में फिर, अ, एग बनने का जो प्रोसेस होता है उसके लिए हम एक अलग से ओवरी का डायग्राम ड्रॉ करेंगे और तब हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होगा नंबर 4। चलिए स्टार्ट करते हैं डायग्राम के साथ। ठीक है, तो देखिए ये तो हमारे पास एक डायग्राम हुआ female reproductive system का। ये फ्रंट व्यू डायग्राम है। जैसे हमने नंबर थर्ड टॉपिक में male reproductive system का डायग्राम ड्रॉ किया था तो वो साइड व्यू डायग्राम था, लेकिन ये जो डायग्राम है ये फ्रंट व्यू डायग्राम है। इस डायग्राम में अगर आप इसको स्टेजेस के हिसाब से लेते हैं तो आपको नंबर फर्स्ट में जो डालना होता है वो है ओवरी, ठीक है। नंबर नेक्स्ट में जो आपको स्टेज दिखानी होती है वो है फैलोपियन ट्यूब। फैलोपियन ट्यूब, इसको आप ओविडक्ट भी बोल सकते हैं, है ना। दूसरा नाम क्या होता है इसका? ओविडक्ट, ठीक है। नेक्स्ट जो नाम आता है यहां पर वो है यूटरस। क्या नाम है? यूट्रस। और नेक्स्ट नंबर डी पॉइंट पर आपको डालना होगा सेर्विक्स और वेजाइना, आप वेजाइना पॉइंट डालिए, सर्विक्स को बल्कि अलग से कर देना उसको। नेक्स्ट नंबर ई, सर्विक्स, ठीक है। तो ये पांच स्टेजेस में female reproductive system का जो डायग्राम है ये फुल्ली कवर हो जाता है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ओवरी से। देखिए पेयर ऑफ ओवरी होती हैं, ओवरी दो होती हैं, पर दोनों ओवरी एक साथ एक्टिव नहीं रहती हैं, ये अल्टरनेट में काम करती हैं। पहले ये ओवरी काम कर रही है तो आगे फिर ये ओवरी काम करेगी, फिर ये इनएक्टिव हो जाएगी, फिर ये ओवरी काम करेगी, तो अल्टरनेट सिस्टम चलता है। तो एक समय पर एक ही ओवरी एक्टिव रहती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओवरी के अंदर जर्म सेल्स होती हैं, उन जर्म सेल्स के अंदर एक प्रोसेस चलता है ऊजेनेसिस, और ऊजेनेसिस के रिजल्ट में क्या बनता है, एग। ये जो एग बनता है यही है जो आगे चलकर यहां से ऐसे प्रोसीड करेगा और एक लोकेशन तक पहुंचेगा, ठीक है। अब आपको ये सारी बातें तो लिखनी है किसमें, ओवरी के अंदर। नेक्स्ट जो हमारे पास स्टेप आता है वो है फैलोपियन ट्यूब का। फैलोपियन ट्यूब में क्या होगा, जब ओवरी से एग प्रोड्यूस होता है, ओवरी से जब एग प्रोड्यूस होता है, इस प्रोडक्शन में हेल्प करता है कौन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, जो पिट्यूटरी से आता है, ठीक है। तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की मदद से जब ओवरी से एग बाहर निकलेगा तो वो एग इन फिम्ब्राई के जरिए, क्या बोलते हैं इसको, फिम्ब्राई। चलिए थोड़ा लेबल कर लेते हैं पहले, है ना। ये फैलोपियन ट्यूब, इसको यूट्रस कहा जाता है, और ये सेम वही प्रोसेस आ गया। ये मीजोवेरियम है या ओवेरियन लिगामेंट भी कह सकते हैं आप, और वेजाइना, और ये सर्विक्स, ठीक है। ये लेयर्स होती हैं, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, इस तरीके से यूट्रस की जो लेयर है, ये पूरा जो पार्ट है वो यूट्रस के लिए होता है। अब तो ओवरी से जब एग बाहर निकल गया था, एलएच हार्मोन की मदद से, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की मदद से जो पिट्यूटरी से आया था, तो निकलने के बाद वो फिम्ब्राई के जरिए कैप्चर कर लिया जाता है। लेकिन ये वाली जो लाइन है फिम्ब्राई से रिलेटेड, वो आपको सेकंड पॉइंट में डालनी है, ठीक है। तो ओविडक्ट का एक टर्मिनल पार्ट तो फिम्ब्राई के नाम से होता है और दूसरा जो टर्मिनल पार्ट है वो यूट्रस से कनेक्ट रहता है, क्योंकि ये सारा पार्ट यूट्रस का है और ये फैलोपियन ट्यूब है, है ना। तो फैलोपियन ट्यूब का जो एक हिस्सा है जिसे फिम्ब्राई कह रहे हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जो एग को कैप्चर करने में मदद करती हैं और कहां तक पहुंचा देती हैं, यहां तक, ठीक है। सीलियरी एक्शन होता है क्योंकि एग में टेल नहीं है, एग के पास टेल नहीं होती, तो सीलियरी एक्शन की मदद से आगे बढ़ पाता है, यहां पहुंच जाता है, है ना। अब यहां पर पहुंचने के बाद ये आगे फिर प्रोसीड करेगा, यहां पर स्पर्म हो सकता है मिल जाए इसको, हो सकता है ना मिले, ठीक है। अब ये जो पूरा प्रोसेस है इसमें आप, आ, fertilization एक हम अलग से टॉपिक ले लेंगे अभी, इसके बाद उसमें क्लियर कर लेंगे। अभी फिलहाल हम इस स्ट्रक्चर को क्लियर करते हैं। ये जो नंबर फोर टॉपिक चल रहा है हमारा female reproductive system, इसी पर फोकस करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप है तो ओवरी, ओवरी के अंदर कैसे एग बन रहा है ये थोड़ा सा आपको प्रोसेस बताना है, और ओवरी से एग बाहर निकलने में कौन मदद करता है ये भी आप उसमें अटैच कर सकते हैं पॉइंट डालकर।
फिर नेक्स्ट जो हमारे पास नंबर आता है फैलोपियन ट्यूब का या ओविडक्ट का, उसमें आप क्या बताएंगे कि भाई ओविडक्ट जो फैलोपियन ट्यूब है वो पेयर में होती है, उसके दो टर्मिनल पार्ट होते हैं। एक टर्मिनल पार्ट तो फिम्ब्राई के नाम से चलता है जो एग को कैप्चर करने में मदद करता है, और जो दूसरा टर्मिनल पार्ट है वो चलता है या वो किससे कनेक्ट रहता है, यूट्रस से। ठीक है, ठीक। अब नेक्स्ट नंबर यूट्रस। यूट्रस एक वो प्लेस है जहां पर zygote मल्टीप्लाई करेगा, एम्ब्रियो में चेंज होगा और एम्ब्रियो डेवलप होगा। तो एम्ब्रियो के लिए एक एग्जैक्ट प्लेस होता है यूट्रस। यूट्रस एक वो प्लेस है जहां पर एम्ब्रियो डेवलप करता है। एम्ब्रियो कहां से आ गया अचानक से? भाई जब एग के साथ स्पर्म मिक्स हो जाएगा zygote बनेगा, zygote में मल्टीपल डिवीजन होंगे, क्लीवेज जिसको बोलते हैं, डिवीजन का दूसरा नाम, तो उसके बेसिस पर मल्टीपल जो सेल्स होती हैं उनका एक क्लस्टर होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रियो। फिर एम्ब्रियो धीरे धीरे अपनी आगे की स्टेजेस के अकॉर्डिंग चेंजेस करता है अपने अंदर और फिर यूट्रस में अटैच हो जाता है। fertilization से जस्ट आठवें दिन, fertilization से जस्ट आठवें दिन जो एम्ब्रियो होता है वो अटैच होता है यूट्राइन मेम्ब्रेन में। यूट्राइन मेम्ब्रेन जो होती है ना उसमें फर्रो होती हैं, छोटे छोटे से ऐसे डेप्थ पॉइंट से होते हैं, तो उसको फर्रो कहा जाता है। फर्रो के अंदर धंस जाता है कौन, एम्ब्रियो। एम्ब्रियो मतलब zygote तो सिंगल सेल है, पर एम्ब्रियो एक सेल नहीं है। zygote में मल्टीपल डिवीजन होता है, मोरुला, गैस्ट्रोला, इस तरह से बोला जाता है, थर्टी टू सेल स्टेज, और फिर उसी को हम एम्ब्रियो बोल रहे हैं। वो जब फर्रो में अटैच हो जाता है, धंस जाता है, फर्रो वाले पॉइंट और एम्ब्रियो के बीच एक कनेक्शन बन जाता है, एक ट्यूब बन जाती है, इसको क्या बोलते हैं हम उसको, प्लेसेंटा। क्या बोलते हैं, प्लेसेंटा। एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है ना, तो धीरे धीरे वो ग्रो करता है और प्लेसेंटा की लेंथ भी बढ़ती है। ठीक, तो इस तरीके से यूट्रस के अंदर जो एम्ब्रियो है वो डेवलप करता है। और आगे नेक्स्ट नंबर फोर बात आती है फिर वेजाइना की। वेजाइना क्या है, देखिए पूरा लोकेशन पॉइंट है ना, ये पूरा जो एरिया है इसी को हम क्या बोलते हैं, वेजाइना। ठीक है, अब वेजाइना एक वो पार्ट है, इसको आप एक्सटर्नल जेनिटेलिया भी कह सकते हैं, क्योंकि ये बॉडी का एक्सटर्नल पार्ट है, है ना। ये बॉडी, ये पूरा जो सेटअप है ये पूरी बॉडी के अंदर होता है, लेकिन ये जो है एक्सटर्नल पार्ट होता है। ठीक है, इसी से जुड़ा हुआ नाम आता है सर्विक्स का। अब सर्विक्स क्या है, एक ओपनिंग है, है ना, बल्कि इसको इंटरनल ओएस, एक्सटर्नल ओएस, तो ये बल्कि इसको बर्थ कैनाल भी बोलते हैं। बर्थ कैनाल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहीं से जब फुल डेवलपमेंट हो जाएगा, प्रेगनेंसी पीरियड ओवर होगी, नाइन मंथ कंप्लीट हो जाएंगे, तो फिर जो एम्ब्रियो है जो फुल्ली विकसित हो चुका है, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, फेटस बोल रहे हैं ना, तो फेटस बाहर आ पाएगा। तो ये जो ट्यूब होती है फाइनल, छोटी सी जो ट्यूब होती है, उसका internal part internal OS, external part external OS, OS मतलब ऑरिफिस के लिए। ठीक है, तो ये आपके पास सर्विक्स के लिए नाम चलता है। तो इस तरीके से टॉपिक कंप्लीट हुआ, सारी स्टेजेस आपको क्लियर हो गई। अब इसी में हम एक छोटा सा पार्ट और लेते हैं, fertilization. fertilization का मतलब क्या होता है, एग के साथ जब स्पर्म मिक्स होता है, है ना, तो उसको हम बोलते हैं fertilization.
मेल बॉडी के जरिए स्पर्म बनते हैं, फीमेल बॉडी के जरिए एग बनता है, और एग और स्पर्म को ही क्या बोलते हैं हम? गैमेट बोलते हैं, ठीक है। और गैमेट बनने के प्रोसेस को अलग-अलग बॉडीज में उसे हम क्या बोल रहे हैं? गैमेटोजेनेसिस। मेल बॉडी के अंदर स्पर्मेटोजेनेसिस, फीमेल बॉडी के अंदर ऊजेनेसिस। क्लियर हो गई बात? अब आगे सुनिए आप, जब फीमेल बॉडी के अंदर ओवरी से एग बाहर निकलता है एलएच हार्मोन की मदद से, है ना, तो क्या होगा? फिम्ब्राई क्या करती है? कैप्चर कर लेती है उस एग को और यहां पर ले जाती हैं, ठीक है। यहां जाने के बाद ये वेट करता है कि भाई स्पर्म आएगा इस ट्रैक से, आने के बाद मिलियंस स्पर्म आते हैं, मिलियंस में से सभी की डेथ हो जाती है क्योंकि यहां पर, है ना, ये जो स्ट्रक्चर है इस लोकेशन पर बार्थोलिन ग्लैंड होता है जो क्या करता है, एक एसिडिक मीडियम जनरेट करता है, जिसकी वजह से स्पर्म की लगभग डेथ हो जाती है। सेलेक्टेड स्पर्म ही बच पाते हैं, अप्रॉक्स में कहा जाए तो करीब डेढ़ सौ, दो सौ के नियर बाय स्पर्म बच पाते हैं मिलियंस में से, है ना। तो जितने स्पर्म बच जाएंगे वो यहाँ पर यूट्रस में एंटर करेंगे और ऐसे फैल जाएंगे। यहाँ कोई फायदा नहीं है क्योंकि इधर एग नहीं है, कोई बात नहीं, डिग्रेड हो जाएंगे वो बाद में। ये स्पर्म मानो यहाँ तक पहुंच जाता है और ओवरी के जरिए जो एग बना था उस एग से मिक्सअप हो जाता है, टेल बाहर रह जाती है, स्पर्म का न्यूक्लियस वाला पार्ट एग के न्यूक्लियस वाले पार्ट के साथ मर्ज हो जाएगा और अब हम उसको एग नहीं बोलेंगे, अब हम उसको क्या बोलेंगे? फर्टिलाइज्ड एग, मतलब zygote. और वो धीरे धीरे यहां तक पहुंच चुका होता है, ठीक है। यहां पर ऐसे आप ऐसे जब डायग्राम लेवल करेंगे तब मत लिखना zygote, वो गलत हो जाएगा। अभी मैं आपको fertilization का टॉपिक समझा रहा हूं, इसलिए मैं थोड़ा डायग्राम में नाम लिखकर चल रहा हूं, ठीक है। zygote बन जाता है तो यहां से ऐसे माइग्रेट करेगा और यहां पहुंच जाएगा। अब zygote फिर क्या करेगा, दो सेल में डिवाइड होगा, चार सेल में डिवाइड होगा, आठ सेल में, सोलह सेल में, बत्तीस सेल में, और धीरे धीरे फिर वो एक शेप ले लेता है और यहां पर ऐसे अटैच हो जाता है प्लेसेंटा वाले पाइप के जरिए, ठीक है। क्लियर हो गया। तो fertilization भी पता चल गया आपको, और साथ में आगे का जो पॉसिबिलिटी होती है कि भाई fertilization हो भी सकता है और fertilization नहीं भी हो सकता, पॉसिबिलिटी है, स्पर्म मानो पहुंचा ही नहीं तो fertilization कैसे हो जाएगा, लेकिन अगर स्पर्म पहुंच जाता है तो fertilization हो जाएगा, और अगर fertilization हो गया तो प्रेगनेंसी पीरियड शुरू स्टार्ट हो जाएगा। नाइन मंथ का जो प्रोसेस होता है जिसमें गेस्टेशन पीरियड वगैरह, पार्चुरेशन, इस तरह के नाम लिए जाते हैं। पार्चुरेशन मतलब डेवलप होने के बाद उस बेबी का बाहर निकलना, उस फीटस का बॉडी से बाहर आना, उसको हैचिंग आउट ऑफ बेबी, उसको क्या बोलते हैं, पार्चुरेशन बोलते हैं। और गेस्टेशन पीरियड क्या है, ये टोटल नाइन मंथ का जो कंप्लीट प्रोसेस है गेस्टेशन पीरियड, ठीक है। फीटस अलग है, एम्ब्रियो अलग है, ये भी याद रखना, और zygote अलग है। एम्ब्रियो में बहुत सारी सेल होती हैं, zygote में सिंगल सेल होती है, zygote डिप्लॉयड होता है, और आगे के जितने भी डिवीजन है सभी के बेस पे डिप्लॉयड स्ट्रक्चर मेंटेन रहती है। डिप्लॉयड मतलब पेयर्ड क्रोमोसोम, 46 क्रोमोसोम, ठीक है ना। चलिए अब इसमें डेवलपमेंट हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, ये सारा मैकेनिज्म आपको पता चल गया है। तो इसका मतलब हमारा जो फोर्थ टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया है। अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट bisexual, ठीक है। तो देखिए bisexual flower की स्ट्रक्चर मैंने आप पे ड्रॉ कर दी है। अब एक बार फटाफट से इसकी लेबलिंग देख लेते हैं, क्या क्या नाम यहाँ पर लिख सकते हैं हम।
पेटल्स, पंखुड़ियां जिसको बोलते हैं ना, सेपल्स, सेपल्स का जो ग्रुप होता है उसको क्या बोलते हैं? कैलिक्स। पेटल्स का जो ग्रुप होता है उसको क्या बोलते हैं? कोरोला। तो कैलिक्स, कोरोला। सेपल्स नीचे वाली जो पत्तियां होती हैं जो ऑलमोस्ट ग्रीन कलर की होती हैं, जो फ्लावर को नरिशमेंट देती हैं, ठीक है। और पेटल्स जो होता है, पेटल्स क्या है? पंखुड़ियां, कलरफुल होती हैं, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करती हैं, पॉलिनेशन में हेल्प करती हैं, ठीक है। अभी हम प्लांट का केस पढ़ रहे हैं ना, वो डायग्राम से भी क्लियर हो रहा है आपको। तो प्लांट्स में कैसे, अ, sexual reproduction वगैरह इस तरह की चीज़। तो पेटल्स का ग्रुप कोरोला, सेपल्स का ग्रुप जो होता है वो कैलिक्स होता है। तो ये सारी चीज़ तो आपको क्लियर हो गई है। लेकिन अभी एक दूसरी चीज़, ये जो पार्ट है ना, काफ़ी सारे होते हैं, मैंने तो सिर्फ दो ही बनाए हैं, थोड़ा डायग्राम आपको क्लियर हो जाए, अदरवाइज काफ़ी भीड़ सी हो जाती है डायग्राम में। तो ये जो पार्ट होता है इसको क्या बोलते हैं? स्टामिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? स्टामिन। स्टामिन के दो हिस्से होते हैं, अपर पार्ट एंथर और नीचे फिलामेंट। दोनों को मिलाकर आप क्या बोलेंगे? स्टामिन, ठीक है, स्टामिन। तो एंथर प्लस फिलामेंट मतलब स्टामिन। लेकिन स्टामिन भी अगर एक से ज्यादा है एक फूल के अंदर, तो आप क्या बोलेंगे इसको? एंड्रोशियम, है ना। Group of stamen is called androecium, clear. अब ये फीमेल पार्ट, फीमेल पार्ट में ये स्टिग्मा और यही लिख देते हैं ऐसे, ये स्टाइल, ये ओवरी और अंदर ये ओव्यूल, ठीक है। ये तो दोनों सेम सिंबल हो जाएंगे, इसको मैं पूरा लिख देता हूं नाम को, ओवरी ओव्यूल, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये ऐसे, ये चार ओव्यूल बनाए हुए हैं मैंने, है ना, तो ये ओव्यूल है। और स्वेलन जो पार्ट है इसको हम क्या बोल रहे हैं? ओवरी। तो सारे नाम कंप्लीट हो गए हैं। ये थैलेमस पार्ट होता है, इसको भी आप लिख सकते हैं वैसे, ये फ्लावर स्टॉक वगैरह होती है ना। तो bisexual flower है। bisexual flower क्यों कह रहे हैं भाई? एक ही फूल के अंदर मेल पार्ट भी है, फीमेल पार्ट भी है, तो बाइसेक्सुअल हुआ। अगर आप कहते हैं कि भाई इसका दूसरा नाम क्या हो सकता है, तो इसके लिए कई बार ऐसा देखा जाता है कि आपने या फिर सुना होगा या किसी क्वेश्चन में देखा हो कि भाई बाइसेक्सुअल मतलब कि मोनोशियस, है ना, ठीक है। तो मोनोशियस का मतलब सिंगल के अंदर दोनों सेक्स, मोनोशियस। और बाइसेक्सुअल का मतलब एक में ही दोनों। तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, आप एक बार रिवाइज करेंगे क्लियर हो जाएगा। तो bisexual flower है, है ना, L S of bisexual flower मतलब longitudinal section of bisexual flower. अब देखिए इसमें होता क्या है, इसके लिए मेरे को एक ये फीमेल पार्ट है ना अलग से भी दिखाना पड़ेगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा।
तो फ्लावर के अंदर जो फीमेल पार्ट है जो सेंट्रली लोकलाइज रहता है ऑलमोस्ट सभी फ्लावर के अंदर, तो उसको आप क्या, किस नाम से जानते हैं? वो है पिस्टल या कार्पल। ठीक है, तो कार्पल या पिस्टल, ये दो नाम हैं जो इसके लिए यूज किए जाते हैं। स्टामिन किसके लिए था? मेल पार्ट के लिए, और कार्पल या पिस्टल किसके लिए आ रहा है? फीमेल पार्ट के लिए। और अगर पिस्टल भी बाई चांस एक से ज्यादा है एक ही फूल के अंदर, तो आप उसको क्या नाम देंगे? गायनोशियम। ठीक है, तो यहां पर मैं इसको लिख देता हूं पिस्टल। तो पिस्टल अगर ग्रुप में है, एक से ज्यादा एग्जिस्ट कर रहे हैं एक ही फूल के अंदर, तो आप उसको क्या बोलेंगे? गायनोशियम। चलिए, ये तो नाम तो हमें पता चल गए हैं, लेकिन यहां पर जो क्वेश्चन अराइज होता है ना, वो मेन दो क्वेश्चन आते हैं। एक तो होता है डबल fertilization, एक तो होता है डबल fertilization और एक होता है ट्रिपल फ्यूजन। ये दो चीजें आपको कवर करनी है, है ना। और कई बार डायग्रामेटिक भी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि भाई diagram to show fertilization in bisexual flower, वो आपको स्ट्रक्चर बनानी है, तो मैंने साइड में बना दी है। उसके लिए आप ये स्ट्रक्चर बनाएंगे, इसको थोड़ा सा कंप्लीट कर लेते हैं इस तरीके से, और ऊपर ऐसे ये पोलन ग्रेन, यहां से ऐसे पोलन ट्यूब निकलते हुए दिखा देंगे इस तरीके से। ठीक है, तो डायग्राम भी कंप्लीट हो जाएगा आपका। ठीक, अब देखिए इसमें प्रोसेस क्या है या क्या मतलब है इसका डबल fertilization और ट्रिपल फ्यूजन का। ये जो फीमेल पार्ट है और ये जो मेल पार्ट है, इसमें जो मेन चीज है वो क्या है? फीमेल पार्ट के अंदर तो ओव्यूल और मेल पार्ट के अंदर एंथर। एंथर के अंदर डेवलपमेंट चलता है किसका? पोलन ग्रेन का। पोलन ग्रेन की बनने की तैयारी का प्रोसेस चलता है, डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट, इस नाम से ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। ठीक है, लेकिन अभी आपको क्या ध्यान रखना है कि भाई एंथर एक वो पार्ट है स्टामिन का जिसके अंदर पोलन ग्रेन ग्रो कर रहे हैं, पोलन ग्रेन तैयार हो रहे हैं बहुत ज्यादा नंबरिंग में, कोई फिक्स नंबर नहीं होता है इनका, है ना, बस ये मानिए कि अनकंट्रोल्ड नंबर है। दूसरी तरफ जो फीमेल पार्ट है, फीमेल पार्ट के अंदर जिसका हमने क्या नाम लिया था, पिस्टल या कार्पल, तो उसमें चार सेक्शन थे, चार में से एक सेक्शन था हमारा ओव्यूल। तो ओव्यूल के अंदर भी प्रोसेस चल रहा होता है, वो डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट के नाम से आपको मिलता है। उसमें रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट ये होगा, एक एम्ब्रियो सैक की स्ट्रक्चर तैयार हो जाती है और एम्ब्रियो सैक के अंदर आठ सेल्स को दिखाया जाता है, जिसमें से तीन ऊपर वाली जो सेल्स होती हैं वो बोलते हैं एंटीपोडल, जो वेस्ट हो जाती हैं, बीच में पोलर न्यूक्लियाई और नीचे की तरफ तीन सेल, सेंटर में नीचे की तरफ एग सेल और side by side left right में सिनर्जिड। काम की तीन ही सेल है, नीचे बीच में एग सेल और एम्ब्रियो सैक के सेंटर में दो पोलर न्यूक्लियाई, ये काम की स्ट्रक्चर है। ठीक है, अब मैकेनिज्म क्या है देखिए, एंथर के अंदर पोलन ग्रेन, एंथर के अंदर पोलन ग्रेन जब बहुत ज़्यादा नंबर में तैयार हो जाते हैं तो एक प्रेशर जनरेट होता है, जिसकी वजह से मेम्ब्रेन जो है फट जाती है, मेम्ब्रेन जो है ब्रेक हो जाती है। और ब्रेक होने के बाद जो अंदर पोलन ग्रेन थे, है ना, वो किसी भी एजेंसी के जरिए, कोई भी तरीका हो सकता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये जो पोलन ग्रेन निकल रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ इसी फूल के फीमेल पार्ट तक जाएंगे। हो सकता है कि थोड़ी दूरी पर कोई और फ्लावर है वहां तक पहुंचे, ये तो रैंडमली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, जहां इनको सूटेबल कंडीशन मिलती है तो वहां पर ग्रो कर जाते हैं। तो हवा के जरिए ट्रांसमिट हो सकते हैं, पानी के जरिए ट्रांसमिट हो सकते हैं, इंसेक्ट के जरिए भी ट्रांसमिट हो सकते हैं। और इस ट्रांसमिट होने के प्रोसेस को ही पॉलिनेशन कहते हैं। तो पॉलिनेशन क्या है? Transmission of pollen grain from anther to stigma, चाहे वो सेम फ्लावर की बात आए या किसी दूसरे फ्लावर या सर्टेन डिस्टेंस पर जो भी फूल है। ठीक है, क्लियर हो गया, पॉलिनेशन पता चल गया आपको। एजेंसी किसको बोल रहे हैं? पानी, हवा, इंसेक्ट, ये सभी चीजें। बर्ड्स के जरिए पॉलिनेशन हो जाता है तो आप उसको ऑर्निथोफिली बोलते हैं। बैट्स के जरिए होता है तो चिरऑप्टेरोफिली कहा जाता है, तो एंटोमोफिली, ऐसे बहुत सारे नाम हैं। ठीक है, तो ये तो पॉलिनेशन के अंदर नाम आते हैं एजेंसी के अकॉर्डिंग, है ना, एजेंट्स के अकॉर्डिंग। तो अब कुल मिला के बात ये कि पोलन ग्रेन यहां तक पहुंच गए हैं। जब यहां तक पहुंच जाते हैं तो फिर वो पोलन ट्यूब बनाते हैं। ये इस डायग्राम में आपको क्लियर हो जाएगा। तो जब पोलन ट्यूब बनेगी, इस पोलन ट्यूब के अंदर दो मेल गैमेट होते हैं। कितने? दो मेल गैमेट। ठीक है, तो दो मेल गैमेट आपको मिलेंगे इस पोलन ट्यूब के अंदर। ये मैंने इसे डॉट लगा दिया है। दो, दो में से एक मेल गैमेट एग सेल के साथ मिक्सअप हो जाएगा, है ना, तो इसको बोलेंगे कि ये क्या बनाएगा, मिक्स होने के बाद zygote में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन जो बचा हुआ मेल गैमेट था वो जाकर मिक्स होगा किसके साथ? पोलर न्यूक्लियाई के साथ। तो एक fertilization तो नीचे हो गया और एक fertilization इसको बोलेंगे जब ये दूसरा मेल गैमेट पोलर न्यूक्लियाई के साथ जाकर मिक्स होता है। क्लियर? तो इसको क्या बोल रहे हैं हम? डबल fertilization. दो जगह पर fertilization का प्रोसेस चल रहा है। fertilization तभी बोलते हैं जब उसमें कोई गैमेट्स स्ट्रक्चर शामिल हो, है ना, गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट हो, तभी आप fertilization बोल सकते हैं। सभी फ्यूजन को fertilization नहीं कह सकते हैं आप, लेकिन सभी fertilization के प्रोसेस को, सभी fertilization को आप फ्यूजन कह सकते हैं। क्लियर? इस लाइन को भी नोट कर लेना और वन मार्क्स का क्वेश्चन यहां से भी कवर हो सकता है आपका। अब अगली बात, खास चीज, ये क्या है? ट्रिपल फ्यूजन क्या है? अब देखिए होता क्या है ट्रिपल फ्यूजन वाले केस के लिए, ये दो पोलर न्यूक्लियाई है, जिस समय सेकंड मेल गैमेट यहां पर आ रहा होता है तो ये उसके पहुंचने से पहले खुद मिक्सअप हो जाते हैं। तो एक फ्यूजन ये हो गया, दूसरा फ्यूजन जब वो आके जुड़ेगा तो वो इनके साथ जुड़ेगा, मिक्सअप हो जाएगा, तो दूसरा फ्यूजन हो गया। और तीसरा फ्यूजन जो नीचे fertilization होता है उसको भी हम फ्यूजन बोल सकते हैं। मैंने अभी आपको बताया ना कि सभी फ्यूजन को हम fertilization नहीं कह सकते, पर जितने भी fertilization है उनको तो फ्यूजन कह सकते हैं।
क्लियर? तो ट्रिपल फ्यूजन, तो यहाँ पर नाम आता है ट्रिपल फ्यूजन, क्योंकि तीन जगह फ्यूजन हो रहा है। पहले चीज पोलर न्यूक्लियाई आपस में मिक्सअप हो रहे हैं, एक फ्यूजन, दूसरा फ्यूजन जब दूसरा मेल गैमेट आके यहाँ पे मिक्सअप होगा, तीसरा फ्यूजन जो नीचे हो चुका है, नीचे से मतलब मेरा एग जब मेल गैमेट के साथ मिक्सअप हो गया था तब, उसी की वजह से zygote बना। और बीच में जो स्ट्रक्चर बनी है इन सबके मिलने से, जिसको हम क्या बोलते हैं, primary endosperm nuclei. Zygote grow करेगा, एम्ब्रियो में चेंज होगा और फूड लेता रहेगा प्राइमरी एंडोस्पर्म वाले पार्ट से, जिसको हम प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियाई बोल रहे हैं। और धीरे धीरे फिर एम्ब्रियो बनने के बाद वो एक फाइनल स्ट्रक्चर ले लेगा और सीड की फॉर्मेशन होगी और सीड से नया पौधा तैयार हो जाएगा। ये है sexual reproduction in plants. Clear? अब आते हैं नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक पर, वो है sexual transmitted disease. Transmitted disease. देखिए, sexual transmitted disease का मतलब सीधी सी बात, जो सेक्सुअल कांटेक्ट के बेसिस पर एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होती हैं, उसको हम sexual transmitted disease कहते हैं। टेंथ के सिलेबस में तीन डिजीज का जिक्र किया हुआ है, वो है AIDS, acquired immuno deficiency syndrome जो एचआईवी वायरस की वजह से होती है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, ठीक है, या ह्यूमन इम्यूनो वायरस भी कह देते हैं कई बार शॉर्ट में। तो ह्यूमन इम्यूनो वायरस एक वो वायरस है जिसकी वजह से एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। सिंड्रोम का मतलब ग्रुप ऑफ डिजीज, ठीक है, जिसमें बेसिकली क्या होता है, व्यक्ति का इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से छोटी-छोटी बहुत सारी बीमारी जो उसको पहले भी होती थी लेकिन वो ठीक हो जाता था, लेकिन अब अगर उसको ये सब बीमारियां होंगी तो वो सभी कवर नहीं हो पाएंगी। क्यों? क्योंकि उसका सिस्टम वीक होता जा रहा है एचआईवी वायरस की वजह से, ठीक है। Next number second, gonorrhoea. Gonorrhoea एक बैक्टीरियल डिजीज है। एड्स तो वायरस में काउंट किया है, मैंने आपको बताया ना अभी, एचआईवी ह्यूमन इम्यूनो वायरस या ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, है ना। तो यहां पर जो बैक्टीरियल डिजीज है वो गोनोरिया और साइफेलिस हैं, ये दोनों ही बैक्टीरिया की वजह से होने वाली बीमारी है, है ना, ये वायरस की वजह से होने वाली बीमारी है, ठीक है। अब बैक्टीरियल डिजीज है ये तो हमें पता चल गया, लेकिन होता क्या है इसमें, गोनोरिया जो डिजीज है इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कौन है? ऑर्गेनिज्म है गोनोरिया के लिए वो क्या है, नाइजेरिया गोनोरिया, ठीक है। ये वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसकी वजह से डिजीज होती है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के बेस पर होती है, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर होती है, ये सब है ना। वो तो हेडिंग से आपको पता चल ही रहा है कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज की लिस्ट में आ रहा है, पर बैक्टीरिया कौन सा है ये बात आपको याद रखनी चाहिए, नाइजेरिया गोनोरिया। अब इस बीमारी में होता क्या है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है वो स्वेल अप हो जाती है, म्यूकस मेम्ब्रेन में इन्फेक्शन हो जाता है इस नाइजेरिया गोनोरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से, और इसको एंटीबायोटिक के जरिए कवर भी किया जा सकता है। कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं होती है। लेकिन क्या है, कोई भी बीमारी अगर टाइम से ही अगर उसको हैंडल कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती है, अदरवाइज सिचुएशन काफ़ी क्रिटिकल भी हो सकती है। ठीक है, तो नाइजेरिया गोनोरिया, गोनोरिया के लिए रिस्पॉन्सिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और ये एक बैक्टीरियल डिजीज है। म्यूकस मेम्ब्रेन स्वेलअप हो जाती है, इन्फेक्टेड हो जाती है बैक्टीरिया की वजह से, और एक्सटर्नल जो जेनिटल ऑर्गन है पेनिस और टेस्टिस, यहाँ पर भी इसका असर देखा जाता है। स्पेशली जो यूरेथ्रा वाली डक्ट है उसका टर्मिनल पार्ट, वहाँ पर इन्फेक्शन ज़्यादा होगा नाइजीरिया गोनोरिया जो बैक्टीरिया है उसकी वजह से। तो जब भी यूरिन पास आउट होगा तो बहुत ज़्यादा वहाँ पर पेन भी हो सकता है। नेक्स्ट सेफेलिस, जो सेफेलिस है ये एक बैक्टीरियल डिजीज है, एसटीडी की लिस्ट में काउंट किया हुआ है इसको। इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो है ट्रेपोनेमा पैलेडियम। तो ट्रेपोनेमा पैलेडियम वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वो बैक्टीरिया जिसकी वजह से सेफेलिस की कंडीशन बनती है बॉडी में। ये जेनिटल ऑर्गन से ही रिलेटेड है, ठीक है। स्पेशली जब सेक्सुअल कॉन्टैक्ट होता है तो उसके जरिए ये एक बॉडी अगर इन्फेक्टेड है, सिंगल पार्टनर इन्फेक्टेड है, तो दूसरे पार्टनर तक, दूसरी बॉडी तक ये ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है। इसीलिए इन सभी डिजीज को हम sexual transmitted disease की लिस्ट में रखते हैं। बाकी जो लास्ट वाली दो डिजीज हैं इसको एंटीबायोटिक के जरिए काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया जाता है स्टार्टिंग स्टेजेस में। तो आज के इस वीडियो में हमने how do organism reproduce इस चैप्टर को फुल्ली रिवाइज किया सिंगल वीडियो के जरिए, और अगर आपने इस वीडियो को बिना स्किप करके देखा होगा आपको सारा चैप्टर बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा। आपको अगर नोट्स की नीड है तो आप हमारी WEBSITE W W W dot the science world dot in से ले सकते हैं। क्लास टेंथ के नोट्स वहां पर डले हुए हैं। इस चैप्टर की जो टॉपिक्स हैं इन पर कुछ डिटेल्ड वीडियो सेपरेटली भी बनाई जा चुकी हैं, पहले भी आपने उसको देखा होगा, और अगर नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा, आप वहां से उसको देख सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।